चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं हम लोग, और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Daybreak. Daybreak जो कविता है वो लिखा किसने था? Henry Wordsworth Longfellow ने लिखा था और उनका फोटो उनके नीचे ही दिया हुआ है। कौन सा है? तो ये वाला है, ये फोटो इनका है। देखने में आप बूढ़े लग रहे हैं पर इनकी कला जो है वो बचपन में पहचानी जा चुकी थी। कैसे? एक उदाहरण देते हैं बस, एक्चुअली आपसे कविता से कोई रिलेशन नहीं है इसका, लेकिन इनके बारे में थोड़ा जान लीजिए तो बेहतर होगा। कैसे? ये जो आपको कविता यहाँ पर जो दिखाई दे रहे हैं ये वही है जो कि आपको यहाँ पर है। तो ये कविता उन्होंने लिखी थी, ये कविता जो है लिखी थी, और केवल लिखने से तो नहीं होगा, किसी का अप्रिसिएशन भी चाहिए। तो एक पोर्टलैंड गैजेट नाम करके एक वहां गैजेट छपता था, वो इनकी कविता को पढ़ा और उनको इतना अच्छा लगा कि वो अपने गैजेट में उसको शामिल किया। तो कहने का मतलब ये है कि ये बचपन से ही ऐसी ऐसी कविताएं लिखते थे जो कि सभी को इसको अप्रिशिएट करते थे। तो इतना जानना काफ़ी है इनके लिए। कविता आप पढ़ेंगे तो आप भी इनको अप्रिशिएट करेंगे। अब थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। क्या जान लेते हैं कि इनका जन्म कब हुआ था। इनका जन्म हुआ था 27 फरवरी 1807 में यूएस में, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में। और इनको American, one of the best American poet माना जाता है। और किस क्षेत्र में माना जाता है, वो एक वर्ड आता है, वो कौन सा है? रोमांटिक पोएट के रूप में माना जाता है नाइनटीन्थ सेंचुरी में। तो एक वर्ड आया यहाँ पे रोमांटिक। ये रोमांटिक वो वर्ड जो है एक्चुअली लिटरेचर में इसको कहा जाता है रोमांटिसिज्म। ये जो रोमांटिसिज्म जो वर्ड है थोड़ा इस, इसके बारे में जानिए। अगर ये जान गए तब ये कविता को आप अच्छी तरह से क्या कर पाएंगे, समझ पाएंगे। चलिए तो रोमांटिसिज्म के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि रोमांटिसिज्म एक्चुअली क्या होता है। रोमांटिक, आप एक वर्ड से बहुत ज्यादा परिचित होंगे कि वो रोमांटिक है। रोमांटिक का मतलब आप लोग अभी क्या समझते हो आपके ऊपर छोड़ देते हैं, लेकिन इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है उसके बारे में हम लोग थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। एक्चुअली कविता को हम लोग, जो कविता इन्होंने लिखा है Daybreak, उसके लिए ये वर्ड को समझना बहुत क्या है जरूरी है, क्योंकि आप ये वर्ड में रहते हो, आपने फील किया है पर जानते नहीं हो कि ये वही वही वर्ड है इसके लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रोमांटिसिज्म वाला। बड़ा सा अच्छा फोटो यहां दिखाई दे रहा है। कौन सा फोटो? शाहरुख खान का यहाँ फोटो दिखाई दे रहा है। एक्चुअली रोमांटिक वर्ड कहने से कहीं ना कहीं आपके मन में भी चला आता है कि रोमांटिक हीरो कौन है हमारा, तो शाहरुख खान एक पोज दे के रखा हुआ है तो रोमांटिक हो गया। हम लोग इसको भी मान लेते हैं रोमांटिक, ये भी क्या है, रोमांटिक है। बड़ा ही रोमांटिक पोज में क्या कर रहा है वो, फोटो खिंचवा रहा है वहां पे। और एक देखिए तो एक लड़का है और एक लड़की है, वो बड़ा ही प्यार से एक स्कूटी में जा रहे हैं। लोग देखेंगे तो क्या बोलेंगे, बड़ा ही रोमांटिक कपल है। एक्चुअली आप लोग के मन में भी क्या है कि यही सब रोमांटिसिज्म का एक रूपरेखा लेके आपके सामने है कि यही रोमांटिसिज्म होता है, यही रोमांटिक होता है। पर एक्चुअली में रोमांटिसिज्म थोड़ा अलग है इससे। अलग क्या है, एक्चुअली उससे रिलेट करता है, लेकिन थोड़ा इसका एक्चुअल मीनिंग की तरफ भी जानिए कि क्या होता है।
रोमांटिसिज्म क्या होता है? एक अलग दुनिया होती है। अलग कैसे दुनिया होती है? आप जिस चीज को अपनी नजर से देख रहे हैं, धीरे धीरे जब समय बदलता है आपका नजरिया बदलने लगता है। जैसे अब आप उदाहरण देखेंगे तो समझ में आ जाएगा कैसे। थोड़ा आते हैं इस तरफ में, ये बच्चा लोग का टोली है। आप थोड़ा गौर कीजिए, आप भी बचपन से आपने क्या हो गुजरे हो, लड़का हो या लड़की हो, लड़का लोग भी खेलते हैं, लड़कियां भी खेलती है। क्या है यहां पे आप देख सकते हैं ये वाले फोटो में कि एक लड़की क्या कर रही है। एक वहां पर फोटो है जिसमें एक लड़की अपने डॉल के साथ क्या कर रही है, एक मिनट, हम्म, ये अपने डॉल के साथ क्या कर रही है, खेल रही है। बताइए तो डॉल के साथ वो बातें भी करती है, डॉल को वो पूछती भी है, खाना भी खिलाती है, बहुत कुछ करती है। अच्छा बताइए वो एक्चुअली वो किस दुनिया में है? क्या सच हुआ? हम तो बोलेंगे क्या सच तो नहीं है, वो ऐसे ही खेल रही है अपना। एक्चुअली में यही रोमांटिसिज्म है, क्योंकि वो उस वक्त उस डॉल को डॉल नहीं, वो कुछ और समझ के बात करती है वहां पे। तो वहां पे आप तो ये भी देखे होंगे क्या है यहाँ पर, ये एक आपने भी किया होगा कि दो बच्चे हैं वो आपस में डॉल का क्या करते हैं, शादी भी करवाते हैं वहां पे। तो वो क्या है एक्चुअली, वो जानते हैं कि इसमें जान नहीं है, लेकिन फिर भी वो चीज करते हैं। क्यों? क्योंकि रोमांटिसिज्म जो होता है वो बचपना ही है कि बचपन वाला जो फील होता है ना, जो अलग दुनिया में लेके चला जाता है, हर चीज को अलग रूप में हम लोग देखते हैं। आप अपने बचपन को याद कीजिए, आप भी समझ जाएंगे कि आप भी बहुत ज्यादा रोमांटिक है। कैसे? आप यहां देखिए तो दो बच्चा यहां पर क्या कर रहा है, चाय पी रहा है। वो सच में चाय पी रहा है? नहीं, वो चाय का खेल खेल रहा है वहां पे, और वो आपस में हंसी मजाक करके क्या कर रहा है, चाय पीने की एक्टिंग कर रहा है। तो एक्चुअली वो क्या है, रोमांटिसिज्म है। कैसे? क्योंकि वो अलग दुनिया को फील कर रहा है। हम जब भी कोई अलग दुनिया को, आप वो प्यार वाला में, प्यार मोहब्बत वाले में जाते हैं कि प्यार मोहब्बत में वो अलग दुनिया में चले जाते हैं, उनके लिए वो दुनिया अलग हो जाती है, ठीक है। तो वही चीज क्या है, रोमांटिसिज्म है। अब यहां देखिए, सिर्फ लड़कियों को नहीं लड़कों की भी बात करते हैं। यहां पर, यहां फोटो में देखेंगे एक लड़का क्या कर रहा है, टॉय के साथ खेल रहा है। आप भी बचपन में क्या हो गया, टॉय के साथ खेले होगे। आपका वो जो टॉय है ना, कोई कोई फेवरेट होता है, कोई क्या होता है, आप उसको उधर ले जाते हो, वैसे ले जाते हो, वैसे ले जाते हो, और अपने दिमाग में बहुत कुछ चलाते हो, उसका इमेजिनेशन पावर को घुमाते हो। ये सब क्या है, ये है रोमांटिसिज्म। यानी आप बचपन से ही रोमांटिक हो, लेकिन ये आदमी दूसरे वे में ले जाता है। इसका सीधा जो इम्पैक्ट है वो कहाँ से है, पिक्चरों से है। आप पिक्चर देखते हो, वहां जो रोमांटिक वर्ड यूज करते हैं हम लोग उसी को मान लेते हैं रोमांटिक, लेकिन एक्चुअली में आप जो भी चीज है ना, जो आप अलग नजरों से देखते हो, वही क्या है, रोमांटिसिज्म है। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, Daybreak जो हम लोग कविता पढ़ रहे हैं उसका मीनिंग पे आते हैं कि Daybreak का कविता का मतलब क्या है।
एक बाइबल में, बाइबल में एक चैप्टर है सनब्लस। हम लोग यहाँ पर ये वाले पे बात कर रहे हैं। ये सनब्लस नाम, सनब्लस ये नाम करके एक चैप्टर है, उसमें एक बात लिखी गई है। क्या कहा गया है पढ़िए उसको। Out of the shadow of night the world rolls into light, it is daybreak. ये वर्ड वहीं से लिया गया है। तो ये Daybreak का मतलब क्या हुआ कि out of the shadow of the night, रात के छाए से बाहर निकलते हुए the world rolls into light, दुनिया जो है वो लाइट की तरफ आती है, इसी को क्या कहते हैं? Daybreak कहते हैं। और एक्चुअली में यही मीनिंग है इसका। यहाँ पे क्या है, आप यहाँ पे दो फोटो देख रहे हैं, एक फोटो ये है और एक फोटो ये है। रात अंधेरा है, समंदर का किनारा क्यों है? क्योंकि स्टार्टिंग कविता की समंदर से स्टार्ट होती है, तो हम लोग समंदर ही ले लेते हैं। रात का समय है, पूरे चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है और सूर्य क्या हो रही है, ऊपर आ रही है, तो लाइट जो है वो थोड़ी थोड़ी आ रही है, यानी कि ब्रेक हो रहा है। क्या ब्रेक हो रहा है? जो नाइट है ना, वो नाइट का जो डार्कनेस है वो ब्रेक हो रहा है और वो आ रहा है डे की तरफ, दिन की तरफ आ रहा है, यानी दिन की शुरुआत हो रही है। इसी को कहेंगे हम लोग Daybreak. और अगर एक्चुअल समय इसका बोलेंगे हम लोग तो वर्ड इंग्लिश में कहा जाता है डॉन। वो शाहरुख खान वाला डॉन नहीं, D D A W N. Actually ये वर्ड याद रखिएगा, एमसीक्यू वगैरह में आता है कि ये किस समय की बात कह रहा है। तो ये समय है आपका डॉन, यानी कि पूरा भोर का समय, एकदम पांच, ठंड में अलग होता है, उसमें अलग होता है, जब एकदम शुरुआत होती है क्या की, सूर्य के निकलने की। तो ये आपने समझ लिया। तो स्टार्टिंग कहाँ ये एक्चुअली लिया गया है बाइबल से, लेकिन हम लोग इसको समझेंगे कि सूर्य जब उगती है तो वो Daybreak कहलाता है। चलिए अब तो हो गया ये वाला बात। अब आते हैं हम लोग कि Daybreak जो कविता हम लोग पढ़ रहे हैं उसमें ये एक तो एक पहला, पहला बात की नेचर पोएम है। ये वर्ड सब जानना क्यों है, क्योंकि ये एमसीक्यू वगैरह में क्या होता है, ये पूछा जाता है कि ये कौन सा है, तो नेचर पोएम है, पूरा नेचर के बारे में ही कहा गया है इसमें। अब इसमें ना एक पर्सोनिफिकेशन किया हुआ है। पर्सोनिफिकेशन किसे कहते हैं? देखिए पर्सोनिफिकेशन वर्ड से बना है जिसका नाम है पर्सन। पर्सन का मतलब व्यक्ति। अगर कोई ऐसा चीज जो व्यक्ति नहीं है, मतलब ह्यूमन बीइंग नहीं है, और उसको अगर हम ह्यूमन बीइंग के रूप में प्रेजेंट करते हैं तो उसको कहा जाता है पर्सोनिफिकेशन। यहां पर इस कविता में दो पर्सोनिफिकेशन हुआ है। पहला पर्सोनिफिकेशन हुआ है आपका सूर्य का। अब यहां पे आप देख सकते हो ये फोटो मैंने क्यों दिया है, क्योंकि हमारा दिमाग में देखिए, देखिए ये कविता है ना, आपको एक जर्नी पे ले जाएगी, एक यात्रा पे ले जाएगी जो बहुत ही सुहावना होगा। वो जर्नी जो है आप अगर उसके साथ चलोगे ना तो कविता के साथ आप रिलेट करोगे और अब आपको लगेगा कि और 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 आना चाहिए, और आना चाहिए, अभी मैं वहां जाना चाहता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं।
कि ये जो कविता है इसमें हम लोग दो चीज को पहले मान लो। पहला चीज क्या है कि ये जो सूर्य है, सूर्य को माना गया है और रिस्पेक्टेड पर्सन। आप लोग को ये कविता का वहां पे दिया हुआ है, रिस्पेक्टेड पर्सन है। रिस्पेक्टेड पर्सन मतलब बूढ़ा मत समझ लेगा, रिस्पेक्ट का मतलब अलग अलग भी होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट होता है आपका विंड। विंड हो गया यहाँ पर, जैसे ये वाला फोटो आप देख सकते हैं, हवा से क्या कर रहा है, फूंक मार रहा है यहाँ पे। तो ये एक टॉकिंग अलार्म है। अलार्म का मतलब जो जैसे हम लोग क्या समझते हैं, सुबह सुबह उठना है तो हम क्या लगा देते हैं, अलार्म लगा देते हैं। तो अलार्म का मतलब होता है जगाने वाला, ठीक है। तो ये हवा जो है वो जगाने का काम कर रही है, यानी कि वो भी एक मनुष्य का काम कर रही है। और एक सूर्य जो है वहां पर एक रिस्पेक्टेड पर्सन है, ये पर्सनिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अब थोड़ा स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं, कविता का स्ट्रक्चर क्या क्या है। स्ट्रक्चर का मतलब होता है आपका जो कविता हम लोग पढ़ रहे हैं उसमें आ, देखिए फर्स्ट टाइम आप लोग के सामने दिख रहा है यहाँ पे एक राइम स्कीम नाम करके एक चीज होता है। राइम स्कीम क्या होता है, जैसे twinkle twinkle little star how I wonder what you are, star are मिल गया ना, लास्ट का वर्ड अगर एक जैसा राइम करता है, एक जैसा बोला जाता है, उसको कहते हैं हम लोग राइमिंग। अब यहां पर स्ट्रक्चर इसका कैसा है, ये नाइन कपलेट में है। अब कपलेट किसे कहते हैं, ये जो कपलेट वर्ड दिया हुआ है कपलेट, कपलेट का मतलब हिंदी में कहा जाता है दोहा। दो लाइन दो लाइन करके जो होता है उसको कहते हैं कपलेट। यहां टोटल आपको 18 लाइन मिलेंगे, यानी दो दो लाइन करके कितने हो गए, नाइन कपलेट हो गए। अब इसमें आप देखोगे कि सर ये ए ए, ये बी बी, ये सी सी, ये क्या है, ये एक्चुअली राइम स्कीम है। कैसे, देखिए आप यहां पर देखोगे कि अ विंड, ये वाला फर्स्ट वाला हम लोग देख लेते हैं। A wind came up out of the sea and said O mist make room for me. यहां लास्ट का जो वर्ड है ना, यहां पर सी एंड मी जो कि हाईलाइटेड किया हुआ है पीले कलर से, आप बोलने में वो एक जैसा है कि नहीं, सी मी। अब नीचे आते हैं तो ऑन गॉन, ऑन गॉन एक जैसा है। उसके बाद और थोड़ा नीचे आते हैं हम लोग, जैसे ये आप देख सकते हैं away away day, shout out, wing sing. Actually एक जैसा वर्ड क्या कर रहा है, साउंड कर रहा है, इसी को कहते हैं राइम स्कीम। और चूंकि इसमें कोई भी एक दूसरे से जुड़ा हुआ नहीं है, मतलब एक जैसा वर्ड बार बार रिपीट नहीं होता है, तो हम लोग इसको राइम स्कीम में कहते हैं ए ए। अब B B C C D D E E F F G G H H I I, ये टोटल आपका राइम स्कीम हो गया। अगर माई बाय चांस पूछ दे तो आपको ये याद रखना चाहिए। इसका राइम स्कीम है A A B B C C D D E E F F G G H H I I, ठीक है। और नाइन कपलेट्स है, टोटल अठारह लाइन यहाँ पे है। चलिए अब आते हैं हम लोग कविता का पहला कपलेट पे। एक एक कपलेट करके हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे और उसके बारे में जानेंगे। देखिए कैसे, यहां पे आपको देखिए ये एक जर्नी है, जर्नी स्टार्ट होती है समंदर से और खत्म होती है कब्रिस्तान पे। मैं पहले ही बोलता रहा हूं कहां खत्म हो रही है, कब्रिस्तान पे खत्म हो रही है, ठीक है। तो ये जो जर्नी है वो हवा जर्नी करती है, वायु जो है वो एक यात्रा करती है, उसके साथ हम भी यात्रा करेंगे। कैसे, देखिए पहला लाइन जो हम लोग पढ़ेंगे वो देख लीजिए। A wind came up out of the sea. A wind यानी कि हवा जो है केम अप, ऊपर उठती है और आती है, कहां से आ रही है, वो समंदर से आ रही है। आप फोटो देखिए यहाँ पे, ये वाले में और ये वाले में, ठीक है। आप देख सकते हो समंदर में हवा है, मान लीजिए यहाँ पे हवा है, यहां भी समंदर के सामने यहां पर मान लीजिए जमीन है और यहां पर पूरा क्या है, समंदर है, और यहां भी हवा है। जब सुबह सुबह का वक्त होता है, एकदम भोर का समय, जब सूर्य निकल रही होती है तो हवा वहां पे क्या होता है, समंदर से किस तरफ जाती है, वो मैदानों की तरफ जाती है। ये एक्चुअली ज्योग्राफिकल टर्म है जो कि लो प्रेशर हाई प्रेशर वाला बात है। सुबह के वक्त में सूर्य इसमें सूर्य सॉरी समंदर के वहां पे हाई प्रेशर रहता है और जमीन के वहां पे लो प्रेशर रहता है। हवाएं कहां से कहां बहती है, समंदर से आ, भूमि की तरफ बहती है, ठीक है। तो यहां पर स्टार्टिंग कहां से हो रही है, यहां से हो रही है, समंदर से क्या हो रही है, ये उठ रही है। यहां पे एक नंबर का सवाल पूछा जाता है कि हवा जो है वो कहां से आ रही है, कहां से आ रही है, समंदर से आ रही है, वहां से निकल रही है। एंड सेड, और कह रही है, O mist make room for me. Mist, mist का मतलब कोहरा। सुबह सुबह का वक्त है, अगर जितना भी सूर्य निकल रहा हो उस समय चारों तरफ में क्या होता है, कोहरा। आप थोड़ा ध्यान दीजिए इसमें, ध्यान क्या है, इसके चारों तरफ या कुछ दिखाई दे रहा है, नहीं दे रहा है। यहाँ पे क्या है, कोहरा है। कोहरा का मतलब होता है जो फॉगी फॉगी टाइप का होता है, धुआं धुआं टाइप का होता है, वो यहां भी आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ये कोहरा है। हवा वहां उठती है और कोहरे से कहती है मेरे लिए जगह बनाओ, मैं क्या करना चाहता हूं, आगे जाना चाहता हूं। मेक रूम फॉर मी मतलब मेरे लिए जगह बनाओ, मैं आगे बढ़ना चाहता हूं। तो यहां पहला एक पहली बात ये बोल रहा है, तो मैंने पहले ही कहा था ना कि यहां पर जो विंड है वो क्या है, पर्सोनिफिकेशन किया गया है, वो बोल रहा है। अब फिर आप याद कीजिए तो रोमांटिसिज्म, रोमांटिसिज्म में क्या होता है, आप जो चीज को हवा के रूप में देख रहे हैं, कभी उसको क्या के रूप में देख रहा है, उसको एक टॉकिंग अलार्म, मतलब वो बोलने वाला कोई है जो उसको कह रहा है, किसको कह रहा है, मिस्ट को कह रहा है कि आप साइड हो जाओ, मैं आगे बढ़ने वाला हूं, ठीक है। तो ये हो गया। यहां एमसीक्यू में यही सब पूछा जाता है कि मिस्ट को उसने क्या कहा, क्या कहा, मेक रूम फॉर मी, यानी कि मेरे लिए क्या बनाओ, जगह बनाओ। ये थोड़ा थोड़ा ध्यान देंगे ना, बड़ा आसान हो जाता है कविता, ठीक है। तो ये वाला समझ में आ गया। अब नेक्स्ट पे आते हैं सेकंड नंबर कपलेट में। तो पहला उसने किससे कहा, मिस्ट से कहा। अब मिस्ट हवा तो निकल रही है वहां समंदर से, समंदर के किनारे में क्या लगा रहता है, तो बहुत सारे जहाज लगे रहते हैं जो रात में वहां पर आके रुके रहते हैं, वहां नाविक सोए रहते हैं। तो वो कह रहा है it hailed the ships. Hailed का मतलब होता है अभिवादन करना। अब थोड़ा सा इमेजिनेशन को बढ़ाइए, क्या होगा कि हवा जब आ रही होगी और समंदर के सामने वहां पर क्या होगा, आ, ये जहाज रुकी हुई है, तो थोड़ा तो हलचल होगा ना, थोड़ा हलचल होगा मतलब थोड़ा सा ऐसे ऐसे डगमगाएगा। क्या डगमगाएगा? शिप डगमगाएगा। अब थोड़ा सा सोचिए तो कि अगर कोई हाथ अगर मिलाता है एक दूसरे से तो थोड़ा ऐसे हैंडशेक करता है ना, मतलब अभिवादन भी इसको कह सकते हैं। तो ये क्या करता है, शिप के साथ, शिप के साथ अभिवादन करता है। अभिवादन करके क्या करता है, ये शिप के साथ अभिवादन करता है और क्राइड, चिल्ला कर कहता है। अब क्राइड यहां क्यों कहा गया है? आप जब सुबह सुबह जाओगे ना समंदर के किनारे तो आप हवा बहुत जोर से चलती हुई आपको क्या होगी, समझ में आएगी, चिल्लाते हुए, और कह रही है सेल ऑन। सेल ऑन मतलब नाव को पानी में उतारो और आगे बढ़ो। सेल मतलब होता है पानी को जहाज पे लेके जाना, ठीक है, सॉरी जहाज को पानी पर लेकर जाना। किससे कह रही है? सम, जो जहाज है, जहाज में कौन सोया हुआ है? मैरिनर्स। मैरिनर्स का मतलब जो नाविक है वो सोए हुए हैं। उसको ये कह रहा है कि क्राइड करके कि ये मैरिनर्स, ये नाविक, द नाइट इज गॉन, रात जा चुकी है, अब आपको सोना नहीं है, आपको जागना है और शिप को कहां ले जाना है, समंदर में लेकर चले जाना है। तो एक्चुअली ये कुछ संदेश दे रही है। ये संदेश दे रही है, किसको दे रही है? एक एक करके जिसके इसके पास पहुंच रही है उसको ये संदेश दे रही है। टॉकिंग अलार्म, जैसे मैंने कहा था कि ये अलार्म है जो बातें कर रही है कि आपको करना क्या है, तो ये वाला हो गया। तो फर्स्ट में हम लोगों ने किसमें देखा कि वो मिस्ट को कहता है। फर्स्ट वाले में हमने देखा कि वो मिस्ट को कहता है कि make room for me. Second में वो किससे बोलता है, दो को बोलता है एक्चुअली। एक तो पहला बोलता है वो शिप को, एक शिप को बोलता है, दूसरा मेरिनर्स को बोलता है। शिप को थोड़ा क्राइड करके अभिवादन करता है और मेरिनर्स को कहता है क्या कि आप क्या करो, आगे बढ़ो, रात क्या हो चुकी है, जा चुकी है। अब थर्ड पे आते हैं हम लोग, कपलेट नंबर थ्री। समंदर आप देख सकते हो यहाँ फोटो में, ये समंदर है। अब समंदर से पानी, सॉरी समंदर से हवा क्या हो गई है, किनारे को पार करते हुए बड़ा सा लैंडवर्ड, लैंडवर्ड का मतलब कि आपका बड़ा सा जमीन है, खाली जमीन है, उस पे वो बहुत तेजी से चलती है। एक्चुअली ये वर्ड है आपका हरीड, ये वर्ड है and hurried landward far away. जब और एक बात है क्या कि जब समंदर से जब थल पे यानी कि भूमि पर आती है तो हवा जो है वो बहुत तेज चलती है। एक्चुअली इसका साइंटिफिक रीजन है, पर वो बहुत तेज चलती है। और एक्चुअली ये यहां पर इसलिए कहा गया हरीड कि वो आगे जाके बहुत कोई को बोलना है, भाई जगो अब सुबह हो गई है, इसलिए वो तेज तेज कर देती है अपने आप को, हरीड। अब यहां पे एक सवाल आता है कि where does the wind hurried in the poem, कहां पे वो हरीड होती है, तो वो लैंडवर्ड में हरीड होती है, यानी कि जमीन में। यहां पर क्या, जैसे जैसे जमीन पे आती है वो बहुत तेजी से चलती है, फार अवे बहुत दूर तक जाती है। एंड क्राइंग, चिल्लाते हुए जाती है। क्या जाती है चिल्लाते हुए? Awake it is the day, जाग जाओ, दिन आ गया है। यही क्या है, दिन है। एक्चुअली बहुत सारे यहाँ पर जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होंगे, यहाँ पर कहाँ कहाँ पे यहाँ पर बहुत सारे कीड़े मकोड़े होंगे, या फिर बहुत सारे कुछ कुछ कीट पतंगे होगी, सर सांप वगैरह जो भी हो, उन लोगों को कह रहा है कि अब दिन आ चुका है, आप लोग क्या करो, जाग जाओ। तो यानी कि टॉकिंग अलार्म। नेक्स्ट आते हैं हम लोग कपलेट नंबर फोर में। कपलेट नंबर फोर अब नेक्स्ट आगे और बढ़ता है। पहले समंदर में मिस्ट को हटाया, शिप को वहां पर मैरिनर्स को जगाया, लैंडवर्ड में आके कहा क्या कि वो जागो, दिन हो चुका है। अब कहां आता है, जंगल में आ गया है। तो it said unto the forest, ये फॉरेस्ट में आ गया है और वो क्या कर रहा है, शाउट, चिल्ला रहा है। अब थोड़ा ध्यान दो कि जब हवाएं जो फॉरेस्ट के वहां से गुजरती है सुबह सुबह, तो वो कुछ ऐसा आवाज निकलता है, ऐसा लग रहा है कि चिल्ला रहा है वहां पे। और वो कह रहा है, क्या कह रहा है, hang all your leafy banners out. किसी से तो कह रहा है, किससे कह रहा है वो? तो यहां कह रहा है वो किससे, पेड़ों से कह रहा है। यहां आप पेड़ों को देखोगे, यहां जितने भी पेड़ सब है यहां आपको दिखाई दे रहा है, ये सब जो पेड़ है इसको कह रहा है, क्या कह रहा है, hang your leafy banners. Leafy मतलब पत्ते को बाहर निकालो और लटकाओ उसको बाहर की तरफ में। क्यों? क्योंकि सूर्य अब निकलने वाला है। अब इसको क्या करना पड़ेगा, आप लोग जानते हो फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, पत्ते बाहर निकाल के वो खाना बनाती है वगैरह, और उसी से वो खाना खाती है। तो ये क्या कह रहा है यहाँ पर, यहाँ पे कह रहा है कि आप क्या करो, अपने बैनर्स को, अपने यानी कि लीफी बैनर्स को क्या करो, बाहर की तरफ में निकालो। यहाँ पत्ते को क्या करो, बाहर की तरफ में निकालो। आपको देखो ज्यादातर इसमें एग्जाम में यही आता है कि वो कहाँ जाकर क्या क्या बोलता है। तो जंगल में आके क्या कहता है वो, अपने पत्तों को बाहर निकालो, लटका दो उसको, ताकि अब क्या आने वाला है, दिन यहां पर आने वाला है। तो ये वाला समझ में आ गया, ठीक है, बड़ा ही आसान है। अब हम लोग कहां से कहां तक पहुंच गए, समंदर से कहां पहुंचे, किनारे पे जहाज, वहां वहां से हम लोग कहां पहुंचे, जमीन पे बहुत तेजी से चले, फिर हम लोग जंगल पहुंचे। और जंगल में एक और चीज पाई जाती है, वो क्या है, वहां पर चिड़िया जो होंगे वो सोए हुए होंगे। अब थोड़ा सोचिए कि जो चिड़िया होते हैं वो सोते कैसे हैं। देखिए वो लोग क्या होते हैं, अपने दोनों, मैं अगर दोनों हाथों को लूं यहाँ पे, और ये फोल्डेड विंग, विंग मतलब उसके जो पंख है वो ऐसे करके वो क्या होते हैं, सो जाते हैं, मतलब अपने अपने सर को छुपा लेते हैं और दोनों से ऐसे करके ढक लेते हैं और क्या करते हैं, सोते हैं। जैसा कि आप लोग को यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये वाला, ये चिड़िया सोया हुआ है। एक्चुअली यहाँ पर देखो, इट टच्ड, छूती है, किसको छूती है, वुडबर्ड को छूती है, फोल्डेड विंग को छूती है। मतलब वहां से जा रही है और चिड़िया वहां पे है, तो जाते हुए हवा जो है टच करती है किसको, इसके पंख को, जो कि फोल्डेड है। फोल्डेड मतलब कि इस तरीके से है, उसके पंख को टच करती है। और टच करके क्या कहती है, सुबह सुबह आप लोग जब उठोगे ना तो सबसे पहला आप देखोगे क्या कि बहुत सारे क्या कर रहे हैं, जो चिड़िया है वो चहचहा रही है, बहुत सुंदर लगता है सुनने में वो। तो वो कह रही है, ओ बर्ड, क्या करो, अवेक, जागो एंड सिंग, और गाना गाओ। देखो ये क्या कर रही है, जाग गई और क्या कर रही है, गाना गाना स्टार्ट कर दी है। तो यहां पे एक सवाल आता है कि where does the wind touch the woodbird, कहां पे टच करता है? तो वो टच करता है फोल्डेड विंग पे टच करता है। और उसको क्या करने के लिए कहता है? तो कहता है जागो और क्या करो, गाना गाओ। और वो गाना क्या करती है, स्टार्ट कर देती है। यहाँ वुडबर्ड एक नाम दिया हुआ है, एक्चुअली वुडबर्ड बोल करके कोई तो ऐसा पक्षी होता नहीं है। वुड का मतलब यहाँ जंगल भी कहा जाता है और बर्ड का मतलब सारे पक्षी जो है वहां पे सभी सोए रहते हैं, उनको ये जगाता है। तो चलिए सबको जगाना स्टार्ट कर दिया है। अब नेक्स्ट किसको जगाता है वो देख लेते हैं। अब ये पक्षियों को जगाने के बाद आगे और बढ़ता है। आगे बढ़ने पर उसको एक फार्म दिखाई देता है, फार्म हाउस या फार्म आप बोलेंगे। फार्म किसे कहते हैं? जैसे यहां पर या और कहीं पे भी आ, समंदर के दूर होके एक फार्म होता है जहां पे पशुओं को पाला जाता है, खेती वेती होती है, वो एक फार्म कहलाता है। तो यहाँ एक फार्म है, इस फार्म में वो कुछ कर कहता है, क्या कहता है वो पहले ध्यान देते हैं। तो एंड ओवर द फार्म्स, और फार्म पे पहुंचकर ओ शैंटिक्लियर, शैंटिक्लियर, यहां शैंटिक्लियर कौन है? आप ये वर्ड को पहली बार अगर सुन रहे हैं कि शैंटिक्लियर आप ये जानते हैं, ठीक है, वही बात है ना कि आप जानते हो पर समझ नहीं पा रहे हो कि वही वर्ड है। एक्चुअली सेंटिक्लियर किसे कहते हैं, थोड़ा फोटो देखोगे तो समझ में आ जाएगा। ये इसको क्या कहते हैं हम लोग यहाँ पे, मुर्गा कहते हैं, ठीक है। ये मुर्गा जो है वो फार्म हाउस पे है, फार्म में रहता है। इसको वो क्या कहता है, इसको कहता है over the farm O Chanticleer. O Chanticleer मतलब ए मुर्गे, यहां पर मुर्गा घूम रहा है, कौन, ये वाला। इसको कहता है, क्या करने के लिए कहेगा बताओ तो? एक्चुअली ये सुबह में ये भी तो जगाने का काम करता है ना, तो इसको कौन जगाता है? इसको जगाता है वो हवा। और इसको कहता है योर क्लेरियन ब्लो। क्लेरियन मतलब जो कुरुकु चिल्लाता है ना, उसको कहते हैं clarion blow. The day is near, दिन अब होने ही वाला है, आप क्या करो, अपना जो बांक है, जो हम लोग कुकरुकू करके कहते हैं, वो देना क्या करो, स्टार्ट करो। तो ये इसने इसकी बात को मानी और ये क्या किया, कुकरुकू करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो यहां पर आया। ये सभी बातें जो मैं कह रहा हूं ना, आप अगर सुबह सुबह उठो और एक बार बाहर जाकर देखो तो ये सारी बातें आप लोग को दिखाई देगी, समंदर के किनारे तो और ज्यादा देगी। तो O Chanticleer and over the farms, farms का मतलब समझ गया कि फार्म पे पहुंचता है और वहां किसको बोलता है, वो शैंटिक्लियर को कहता है क्या कि आप क्या करो, अपना बिगुल बजा, मतलब क्लेरियन ब्लो, बड़ा सा वो कुकरुकू कहो, द डे इज नियर, दिन अभी सामने आ गया है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सातवां कपलेट पे, टोटल नाइन कपलेट है। इट विस्पर्स, विस्पर्स का मतलब होता है फुसफुसाना, मतलब कि किसी के कान में या धीरे से किसी को बोलना, इसी को कहते हैं विस्पर करना। अब ये हवा आती है, कहां पर आती है, कॉर्न फील्ड पे, फील्ड ऑफ कॉर्न। आप देखोगे यहां पर फील्ड ऑफ कॉर्न, ये फोटो में आप क्या देख रहे हो यहाँ पे, भुट्टा, हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, भुट्टा कहते हैं, मक्का बोलते हैं इसको, मकई भी बोलते हैं। तो ये जो मक्का है इसका एक खेत आया है वहां पे। अब यहां समझो कि खेत को ये कह रहा है, विस्पर कर रहा है, आराम से चुपके से इसको कानों में कह रहा है। क्या कह रहा है? बाउ डाउन, थोड़ा सा झुक जाओ। And hail the, and hail, hail मतलब उसको अभिवादन करो, किसका? कमिंग मॉर्न, जो सुबह आने वाली है। अब थोड़ा आप याद कीजिए, मैंने पहले कहा था कि पर्सोनिफिकेशन में सूर्य को किस तरह से पर्सोनिफाइड किया गया है, रिस्पेक्टेड पर्सन। तो हम लोग क्या होते हैं, जब सुबह सुबह होते हैं या किसी को ग्रीट करते हैं ना, तो हम लोग कभी-कभी ग्रीट कैसे करते हैं, गुड मॉर्निंग बोल देते हैं या कुछ भी बोल दे जो अपनी भाषा में बोला जाता है बोल देते हैं, और अपने सर को क्या करते हैं, झुकाते हैं, गुड मॉर्निंग सर या गुड मॉर्निंग रोहन या गुड मॉर्निंग कुछ भी, ठीक है। तो सर को झुकाते हैं। तो उसी तरह से इसको भी कह रहा है कि बाउ डाउन, अपने सर को झुकाओ और अभिवादन करो किसका, एक रिस्पेक्टेड पर्सन का, कि कौन है, सूर्य है। तो एक्चुअली और एक बात यहां पे देखने को मिलता है कि जब फील्ड ऑफ कॉर्न यानी कि मक्के का जो खेत होता है पूरा भर जाता है अपने फलों से, तो वो ऑटोमेटिक क्या होता है, वो झुक जाता है। तो एक्चुअली यहाँ पर राइटर ने, मैंने कहा ना कि वो हर चीज को अलग नजर से देखते हैं, तो वो एक्चुअली झुक जाता है क्योंकि वो भार बढ़ जाता है, लेकिन वो राइटर जो है हेनरी वर्ड्सवर्थ लॉन्गफेलो, वो देख रहे हैं क्या कि वो अभिवादन कर रहा है। किसका अभिवादन कर रहा है? सूर्य का अभिवादन कर रहा है। आप जिस नजर से देखोगे किसी चीज को, एक रोमांटिक पोएट जो होता है उसको वो अलग नजर से देखता है। जैसे आप भी किसी से प्यार मोहब्बत में पढ़ोगे तो आपको भी फूल में उसके चेहरा दिखाई देगा, तो वो भी रोमांटिसिज्म कहलाता है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पे। तो यहां पर वो कह रहा है किसको, फील्ड ऑफ कॉर्न को, कि अपने सर को झुकाओ, और कौन आने वाला है, फील्ड कमिंग मॉर्न, मॉर्न सुबह आने वाली है, यानी कि सूर्य आने वाला है। कपलेट आठ, आठ में देखेंगे आप लोग, यहां एक वर्ड है बेलफ्राई टावर। यहां तो हम लोग को बहुत कम देखने को मिलता है, लेकिन जहां क्रिश्चियन इलाका होता है वहां पे बहुत देखने को मिलता है ऐसा कि सुबह सुबह में जब सुबह होती है तो एक टावर होता है, उस पर बेल लगा रहता है, उसको वो बज, बजता है वहां पे। तो बजने से सबको पता चलता है कि टाइमिंग हो चुका है, अब हमें जगना है और क्या करना है, अपना काम करना है। तो वो बेलफ्राई टावर भी जो होता है वो सेम काम करता है जो कि यहाँ पे हवा कर रहा है, यानी सबको जगाने का। तो यहां बोलता है it shouted through the belfry tower, ये चिल्लाकर कहता है बेलफ्राई टावर को। चिल्लाकर क्यों कहता है? क्योंकि उसका भी काम वही है जो इसका काम है कि जगाओ सबको। तो ये जगा के बोलता है उसको कि क्या करो, तुम उठो, awake O bell, proclaim the hour. Proclaim का मतलब होता है घोषणा करना। अच्छा, घोषणा कैसे किया जाता है? ढम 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 क्या होता है, मतलब वो पहले के जमाने में क्या होता था, सुनो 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 ढम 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 ढम, यानी कि आवाज डम ड्रम ड्रम करता है ना। उसी तरह से वो बेल भी क्या करता है, टंग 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 या टंग टंग जो भी आवाज करता हो वो प्रोक्लेम करता है द आवर, मतलब घंटा का यानी समय आ चुका है, किसका, सुबह हो गई है, सबको क्या करो, जगाओ। तो it shouted through the belfry tower पे आता है, उसको बोलता है कि तुम भी क्या करो, सबको जगाओ और घोषणा करो कि दिन की शुरुआत हो चुकी है। नेक्स्ट, लास्ट कपलेट नंबर 9। अभी तक बताओ तो हवा जो है वो क्या कर रही है? सबको जगा रही है ना। अब एक आखिरी सवाल जगह पे आता है, वो कहां आता है? चर्च यार्ड। चर्च यार्ड जानते हो क्या होता है? चर्च यार्ड होता है कब्रिस्तान, जहां मुर्दे लोग जो मर चुके होते हैं, जिन जो हयात से नहीं है, वो, वो क्या होते हैं, वहां उनको दफनाया जाता है। तो अब ये बताओ यहां पर कि ये जो दफनाया हुआ है ये क्या जग सकते हैं क्या? अब बताइए, क्या इसको कहेगा वो जाग जाओ? क्या वो जगने वाले हैं? मैंने पहले कहा ये जो टाइटल लिया गया कहां से है? बाइबल से है। और बाइबल में या और भी बहुत सारे धर्मों में कहा गया है कि एक समय आएगा जितने भी जो मर चुके हैं वो फिर से जिंदा हो जाएंगे। अ, मुस्लिम में कयामत कहा जाता है, डूम्सडे होता है, वगैरह वगैरह वगैरह, अलग अलग जगह पे अलग अलग है। तो यहाँ पर क्रिश्चियन वाला जो टर्म है वो उसी चीज को यहाँ पर बताया गया है डूम्सडे के, यानी कि एक समय आएगा जब वो सब फिर से क्या हो जाएंगे, जिंदा हो जाएंगे। तो क्या आज वो समय है? आज नहीं है। तो वहां कह रहा है इट क्रॉस्ड, इट क्रॉस्ड, यहां पर it crossed the church yard with a sigh. वहां से जब गुजरते हैं तो एक्चुअली हम लोग ये आह भरते हैं, कभी-कभी दुख प्रकट करने के लिए भी कहते हैं, रिस्पेक्ट देने के लिए भी करते हैं। तो ये दुख प्रकट कर रहा है कि उसको वो जगा नहीं सकता है। किसको नहीं जगा सकता है? जो वहां पर मृत पड़े हुए हैं। एंड सेड, और उसको कहता है, क्या कहता है? नॉट येट, अभी नहीं। इन क्वाइट लाई, अभी तुम्हें क्या करना है? शांति से लेटे रहना है। अभी तुम्हारा समय नहीं हुआ है जगने का, अब समय आएगा। कब आएगा? जब वो कयामत आएगी तब आएगा कि आप उस समय क्या करोगे, जगोगे। अब ये समय, अभी समय नहीं हुआ है, अभी क्या करो, शांति से लेटे रहो। तो ये जो शुरू से पूरा लाइन चल रहा था कि सबको जगा रहा था, जगा रहा था, अचानक लास्ट में बदल गया ना, अचानक से टर्न हो गया ना। तो यही कविता का जो लास्ट लाइन है, 9 कपलेट है, तो नाइन, नाइन्थ वाला में क्या हुआ है कि थोड़ा सा कविता को मोड़ दिया गया है। एक जर्नी चला, सबको जगाता गया, जगाता गया, जगाता गया, और लास्ट में क्या कर रहा है, उसको जगा नहीं रहा है, उसको कह रहा है कि अभी लेटे रहो, समय आएगा तो क्या करोगे, जाग जाओगे। यहाँ पे दो तीन वर्ड है, यहाँ पे साई, वो जब जाता है चर्च यार्ड पे तो क्या करता है, आह भरता है, और उसको क्या कहता है, नॉट येट, अभी जगने का समय नहीं है, अभी आपको सोने का समय है। कैसे? साई करके, यानी कि, अ, आपको <clears throat> शांति से सोना है। ये जो कविता यहाँ हमारा क्या होता है, खत्म होता है। अब आप देखिए ये जो आपको फाइल दिख रहा है, ये फाइल एप्लीकेशन में है जो आप लोग को देखने को मिलेगा। अब इस फाइल को आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा, हिंदी का भी मीनिंग दिया हुआ है और इसमें कहाँ कहाँ पर क्या-क्या होता है एक कहानी के रूप में है। यहाँ पर आप फिर से एक बार देख लीजिए। पहले वो कहाँ आता है, मिस्ट को बोलता है कि थोड़ा सा रूम दीजिए, मुझे आगे जाना है। फिर वो शिप को कहता है कि रात हो चुक, रात गुजर चुकी है, आप क्या करो, सेल करो यानी कि आगे बढ़ो। और उसमें जो नाविक रहते हैं बैठे हुए उनको कहता है कि आप क्या करो, नाव को आगे बढ़ाओ, समंदर में जाओ। फिर वो लैंड में यानी कि ज़मीन पे आता है, बहुत ही तेज़ी से चलता है, अवेक, सबको जगाने जागने के लिए कहता है। फिर वो फॉरेस्ट पहुंचता है, वहाँ कहता है क्या कि आप अपने लीफी बैनर्स को क्या करो, फैला दो। उसके बाद ये वुड बर्ड के पास आता है और कहता है क्या कि जो फोल्डेड विंग से टच करके उसको जगाता है और कहता है कि गाना गाइए, आप सबको जगाइए। उसके बाद यहाँ पर किसके पास, सैंटिक्लियर यानी कि मुर्गे के पास आता है, वो कहता है कि अपना क्लेरियन कॉल यानी कि वो बांक है वो दो, सबको जगाओ। फिर आता है वो फील्ड ऑफ कॉर्न के पास, जो कि कहता है कि अपने आप को मतलब बाउ डाउन यानी कि सर झुकाओ। कौन आ रहा है, सूर्य आ रहे हैं यानी कि मॉर्न आ रहा है, सुबह हो गया है। इसके बाद वो बेलफ्राई टावर, जहाँ पर टावर यानी कि जगाने का काम होता है, वहाँ भी वो घंटी बजती है जिससे सब जग जाएंगे। फिर लास्ट में आता है कहाँ पे, चर्च यार्ड में। यहाँ पे जगाने वाला बात नहीं है, यहाँ कहता है कि आप लेटे रहो, समय नहीं हुआ है, समय होगा तो आप भी क्या करोगे, उठ जाओगे। ठीक है, तो बस ये रहा आपका। आप अगर इसको अच्छे से देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। ये एक टेबल दिया हुआ है कि कहाँ कहाँ पे वो क्या करता है, आपको ये फ़ायदा करेगा एमसीक्यू एससीक्यू में। तो आशा करते हैं कि आप लोग को ये समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।